पुलेटिन की शुरुआत करते हैं पड़ी खबर के साथ भुपाल से खबर मिल रही है जहां बीजेपी भी आप कॉंग्रस को अदेक्ष के साथ विधान सबा उपादेक्ष का पद नहीं देगी 20 जुलाई से मौनसून सत्र शुरू होगा कॉंग्रस और बीजेपी में फिर अब शक्ती परिक्षन हो सकता है वर्तमान सियासी समुकरोनों के हिसाब से अगर हम देखे तो बीजेपी का पलड़ा भारी है पिछली कमला सरकार ने भी दोनों पद अपने पास रखे थे जा रहा है और बीजेपी का हालांकि अभी हम देखें तो पलड़ा भारी है जादा हम इसको समझने की कोशिश करेंगे विश्यस तमवादा था विजे मान के हमारे साथ जुड़ चुके है विजेपी कॉंग्रस फिर इनके बीच में शक्ती परिक्षन हो सकता है बिल्कुल करिश्मा और मॉन्सून सत्री जो है वो फ्लोर टेस्ट के दौरान हम देखें तो अद्दक्ष और उपाद्दक्ष के चुनाव होना है तो एक तरह से वो फ्लोर टेस्ट ही माना जाएगा क्योंकि अद्दक्ष के चुनाव के लिए आपको विदायकों की संख्य बहुमत होना ज़रूरी है और इससमें बीज़ेटी की संख्या टेस्ट के करीब है अलांकि अद्दक्ष का पद है मन्दव देश में एक परंपरा रही हमेशा से हम 2018 से पहले की बात करें तो अद्दक्ष का पद विपक्ष के ही खाते में जाता था और विपक्ष का ही कोई सदज से उपाद्यक्ष चुना जाता था विधानतवा का लेकिन 2018 में जब कॉंग्रेस की सरकार आई तो उसने अध्यक्ष और उपाद्यक्ष दोनों पद अपने पात रखे और इसे लेकर भी काफी राजनी पी जर्माई थी तो कि पिछले बार गम 2018 में देखे तो दानतवा कि जो पाद्यक्ष बनी हिना कावरे उनके सामने बीजेपी के विजय शहा उन्होंने अपना नामांकन दाखिल किया तो पाद्यक्ष पत के लिए लेकिन चुनकि उस समय कॉंग्रेस के पास तो पूर्ण बहुमत नहीं था लेकिन निर्गलिय सपा और बस्पा ने जो पाद्यक्ष के चुनाव में समर्थन दे दिया था कॉंग्रेस को और इसी वज़य से बीजेपी का उपाद्यक्ष नहीं बन पाया और अब ऐसा ही कुछ इस फरकार में भी देखने को नजर आ तकता है और बीजेपी पहले ही संकित दे चुकी है कि अद्यक्ष और उपा अब जो है वो फिर से कायम होगी ऐसा मुश्किल लगता है बिल्कुल विजेपी बहुत बहुत शुक्री हमाई साथ जुड़ने के लिए तो बीजेपी भी कॉंग्रस को अब अधिक्ष उपादिक्ष का पद नहीं देगी और सुत्रों के हवाले से एक हबर है फलाल और शक्ती पर इक्षण यानि कि फ्लोर टेस्ट हो सकता है लेकिन बीजेपी का पलड़ा भारी है क्योंकि बीजेपी के पास 113 विदायको का समर्थन है और कॉंग्रस के पास 13 अधिरान के